फिर एक मतीमन्द बालिका नराधम की हवस का शिकार हो गई लेकिन जब बालिका की बहन उसे इमामवाड़ा थाने में लेकर पहुची तो पुलिस ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और दोनों को थाने से भगा दिया रविवार को दिंधारे घटित इस घटना से कुछ समय के लिए तनाव का माहोल बना रहा प्रकरन डरच कर आरूपी को गिरुफतार किया गया है पीडित बालिका आठ वर्ष की और मती मंद है उसके माता पिता मस्दूरी करते हैं रविवार को माता पिता काम पर गय हुए थे पीडित बालिका घर के सामने खेल रही थी इसी दोरान पडोसी नीभू पानी विक्रिता सूरच और्फ सुरेश लोखंडे नामक अधेर वैक्ती ने खेलने के भाने बालिका को घर में बुलाया और जैसी बालिका उसके घर में गुसी आरूपी ने बालिका से दुश कर्म किया गटना के बाद पीडित बालिका अपनी बहन के साथ थाने पहुची लेकिन पुलिस ने उसे भगा दिया पशात घर लोटी और बहन ने मा को इस बारे में जानकारी दी जानकारी मिलते ही मा घर पहुची और बालिका को थाने ले गई बालिका की हालत देखकर पुलिस और परिजनों ने ततकाल उसे मैडिकल अस्पताल में भड़ती कराया गटना की सूचना मिलते ही जोन क्रमांग चार के उपायोगते नुरूल हसन वरिष्ट निरिक्षक सानब सादल बल मौके पर पहुचे आरोपी को गरफतार किया परिसर में बंद है उलेकनिय की इसके एक दिन पहले पांच पाबली शेत में भी साथ वर्षी बालिका पडोसी की हवस का शिकार हुई थी जाज चारी है उन्हें तुरंट जाकर वहां पर करवाई की और बीडिता को उसके पैरेंट्स को साथ में लेकर उसे मेडिकल कोलेज में रिफर करके एडमिट किया है एक्जैमिनेशन के लिए और बंद में उसके मालूमात जो उसने प्रोवाइड की है उसी के आधार पर वही पे उनके घ जो में रहने वाला एक विक्ति जिसने ये काम किया है उस विक्ति को तावे में लिया गया है उसके अभी करवाई आगी की की जा रही है क्यामरा परसन अखिलेश भारत वाज के साथ अभिशेक पान सी बीसी न्यूस नागपुर